बिना मावा, paneer, मिल्क पाउडर के आज हम बहुत सॉफ्ट और टेस्टी सा बर्फ़ी बना के तैयार करेंगे। कोई भी मिठाई में अगर मावा, पनीर या मिल्क पाउडर ना हो तो सोचते हैं ये बनेगा कैसा है, लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा है और मैं एक आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये बहुत सॉफ्ट बना है। यह है मैदे से बनी हुई बर्फ़ी जो कि बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में और अच्छे से बन के तैयार होता है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। पहले कढ़ाई को गरम करेंगे, उसमें ले लेंगे घी। ये मैंने हाफ कप घी लिए। हाफ कप घी का आधा मैं डाल दूंगी, बाकी बचा के रखूंगी, बाद में इसका यूज करेंगे। मेजरमेंट ऐसा है, हाफ कप घी के लिए हम ले लेंगे एक कप मैदा। पहले हम घी को मेल्ट होने देंगे। घी जब मेल्ट हो जाएगा उसमें डालेंगे एक कप मैदा। मैदे को भूनना है और हाई फ्लेम नहीं करना है, स्लो फ्लेम में इसको भून के तैयार करना है। जब तक मैदा का कलर चेंज होके इसमें से खुशबू ना आए तब तक भूनना है। जिस तरीके से बेसन का लड्डू बनाने से पहले हम बेसन को भूनते हैं उसी तरीके से बस इसको भूनना है। आधा जो घी मैंने रखा है, जब मैदा का कलर चेंज हो जाएगा हल्का सा, तभी हम आधे घी को इसमें ऐड करेंगे। अभी बस लगातार इस तरीके से मिलाते हुए मैदे को भूनना है। इस टाइम फ्लेम को हाई ना करें, स्लो फ्लेम में ही इसको कुक करें। तीन मिनट के लिए स्लो फ्लेम में मैंने मैदा को भून लिए। अभी हम इसमें बाकी जो घी बचा के रखा था उसको ऐड करेंगे। और दो मिनट तक इसको हम भुनेंगे। सेकेंड बैच घी जब डालेंगे मैदा थोड़ा सा पतला हो जाएगा। वही स्लो फ्लेम में इसको मिलाते हुए इसी तरीके से भूनना है और हाई फ्लेम नहीं करना है। चार से साढ़े चार मिनट तक मैदा को टोटल भूनते हुए लग गया है मुझे। अभी इसको और ज़्यादा नहीं भूनना है, इसको हम दूसरे गैस के ऊपर रख लेंगे। अभी हम इसके लिए चाशनी बना के तैयार करेंगे। एक कप शक्कर ले लेंगे। जितनी क्वांटिटी में मैंने मैदा लिया है उतनी क्वांटिटी में शक्कर भी लिया है। और इसमें ऐड करेंगे हाफ कप पानी। आधा कप पानी डालना है और इसका चाशनी बना के तैयार करना है। सारे चीज़ को मिलाते हुए अभी हम चाशनी बनाएंगे। फ्लेम को ऑन कर देंगे। चाशनी उबलने के बाद बीच-बीच में चेक करेंगे। मैदा की बर्फ़ी के लिए हमको एक तार वाला चाशनी चाहिए, तो बीच-बीच में इसको चेक करेंगे। अभी थोड़ी देर के लिए इसको हम उबालेंगे। चाशनी को हाथों में लेके थोड़ा सा चेक करेंगे।
आप देख सकते हो अभी हल्का सा एक तार बन रहा है, तो फ्लेम को अभी बंद कर देंगे। वन फोर टीस्पून इलायची पाउडर डालेंगे भुना हुआ मैदा में और उसके ऊपर डालेंगे हम चाशनी को। गरम गरम चाशनी डालना है और इस तरीके से लगातार चलाते हुए मिक्स करना है। फ्लेम को इस टाइम ऑन नहीं करना है। मैदे का मिक्स भी गरम था, उसके ऊपर हमने जो डाले चाशनी वो भी गरम है। बिना गैस जलाए ही दोनों चीज़ को मिलाते जाना है। धीरे धीरे ये गाढ़ा हो जाएगा। कम से कम चार पाँच मिनट लगता है। बीच बीच में थोड़ा छोड़ देना, फिर मिलाते रहना है। ऐसे कर कर के इसको हम गाढ़ा बनाएंगे। जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा वैसे वैसे गाढ़ा बनता जाएगा। अगर हम गैस को ऑन करके इसको मिलाए, ये हलवा बन जाएगा क्योंकि घी इसमें से छूट जाएगा, मिक्स होके नहीं रहेगा। बर्फ़ी को सेट करने के लिए एक ट्रे ले लेंगे। ये ट्रे के ऊपर मैंने बिछा दिया है एक बटर पेपर। जब गाढ़ा हो जाएगा हमारा बर्फ़ी वाला बैटर इसमें हम डालेंगे। बर्फ़ी वाला मिक्स को पाँच मिनट मिलाने के बाद ये टेक्सचर में आ चुका है। अभी हम इसको साइज कर देंगे। ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो उसी हिसाब से आप इसमें ऐड कर सकते हो। ड्राई फ्रूट्स को स्पैचुला में थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। बीस मिनट बाद मैदे की बर्फ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। पहले हम बर्फ़ी को निकाल देंगे ट्रे से। इसमें हमने बटर पेपर डाले तो आसानी से ये निकल के आ जाएगा। एक प्लेट के ऊपर ले लेंगे। बर्फ़ी को पीसेस में कट कर लेंगे। छोटा बड़ा जो भी आकार में आपको कट करना है आप कर सकते हो। थोड़ा सा प्रेस करके कट करना है। बर्फ़ी जम गया है। स्क्वायर साइज में इसको मैं कट कर रही हूँ। बीच में से एक कट लगाएंगे और दोनों साइड में और एक एक। मैदे की बर्फ़ी अभी बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बना हुआ है और इसका जो कलर है, टेक्सचर है, बहुत अच्छा दिख रहा है। आप भी एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें क्योंकि इसमें बहुत कम इंग्रेडिएंट्स लगता है और खाने के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। रेसिपी के बारे में आपके मन में जो भी क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। फिर मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा।